ये कहानी है मेरे प्रभुश्री राम की, जिनके धर्म ने तोड़ दिया अधर्म का हैंका, जानगी में मेरे प्राण बसते हैं राघव ने मुझे पानी के लिए शेवत हैनुष तोड़ा था जैश्री राम आज के इस वीडियो में बात करेंगे पिछले दो आप तो से बॉक्स ओफिस पर धमाके दार कमई करती जा रही फिल्म दकेरला इस्टोरी के सुरु आती चौदा दिनों के वल्ड़ वाइट कलेक्शन के बारे में वही पिछले हापते रिलिच हुई विद्धु जमौल की फिल्म आईबी सेवन्टी वन के साथ दिनों के कलेक्शन के बारे में साथ साथ बात करेंगे बोल्यूट के असली एक्सन सुपरिश्टार सनी देवल की फिल्म गदर टू के बारे में तो पेन इंडिया सुपरिश्टार प्रभास के फिल्म आदी पूरुस के बारे में तो चलिए सुरुआत करते हैं देखते रहिएगा पूरा विडियो साथ साथ कमेंट करके बताईएगा कि इन चारों फिल्मों में आपके पसंद की फिल्म कौन सी है सबसे पिल अगर बात करें पिछले हपते रिलीज हुई फिल्म IB71 के बारे में जिस फिल्म में हमें देखने को मिले थे विजदुज जमौल और उनके साथ नजर आये थे अनुपम खेर बताना चाहूंगा दोस्तो इस फिल्म को बोक्स ओफिस पर रिलीज हुए आज कंप्लीट हो चुका है एक हपता यानि कि साथ दिन और लो बजट की फिल्म होने के बावजोद भी इस फिल्म ने पहले हपते में एक तरह से डीसेंड कमई की है और फिल्म दूसरे हपते में भी एक जबर जस्त कलेक्शन कर सकती है हाला कि बात करें फिल्म के अब तक के टोटल कलेक्शन की तो दोस्तों IB71 ने अपने सुरुवाती छे दिनों में इंडिया से नेट कलेक्शन दस करोड पचपल लाक रुपे का किया था वही जिस तरह फिल्म को साथवे दिनों के पिंसी मिली है उस इसाब से IB71 आज यानि के अपने साथवे दिन इंडिया नेट कलेक्शन एक करोड पांच लाक रुपे का कर रही है इसी के साथ IB71 का सुरुवाती साथ दिनों में इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है ग्यारा करोड साहट लाक रुपे तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन तेरा करोड असी लाक रुपे बताना चाहूंगा फिल्म ने और सिज मारकेट यानिकी विदेशों से एक करोड सतर लाक रुपे कमाए है इसी के साथ IB71 का सुरुवाती साथ दिनों में वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन पंद्रा करोड पचास लाक रुपे का हो चुका है जो कि फिल्म के बजट के हिसा आप से काफी सांदार कमई है अब देखते हैं कि यह फिल्म दूसरे हपते में बोक्स ओफिस पर केसा कलेक्शन करती है लेकिन दोस्तों अब अगर बात करें दो हपते पहले रिलीच हुई फिल्म दकेरला इस्टोरी के बारे में तो कम बजट और ज्यादा कमई करने वाली फिल्म दकेरला इस्टोरी को बोक्स ओफिस पर आज कंपलीट हो चुके हैं दो हपते जिया दोस्तों फिल्म ने बोक्स ओफिस पर आज 14 दिन कंपलीट कर लिये हैं और फिल्म ने शुरुआती 14 दिनों में जो कमई की है वो इस साल सलमान खान की फिल्म किसी का भाई किसी की जान भी नहीं कर पाई थी जिया दोस्तों अगर बात करें दे केरला इस्टोरी के अब तक के टोटल कलेक्षन के बारे में तो दोस्तों इस फिल्म ने शुरुवाती 13 दिनों में यानि कि कल तक इंडिया से नेट कलेक्षन 165 करोड 94 रुपे का किया था वही दोस्तों ये फिल्म आज यानि कि अपने 14 दिन इंडिया नेट कलेक्षन 9 करोड से भी जादा का कर रही है यानि कि दोस्तों दे केरला इस्टोरी का सुरुवाती 14 दिनों में इंडिया नेट कलेक्षन 175 करोड का हो चुका है तो इंडिया ग्रोस कलेक्षन 208 करोड रुपे फिल्म ने ओर सिज मार्केट यानि की विदेसों से लगभग 10 करोड की कमई की है इसी के साथ दोस्तो दे केरला इस्टोरी का वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्षन 218 करोड रुपे हो चुका है और दे केरला इस्टोरी बोक्स ओफिस पर ब्लोक बश्टर का टेग हसिल कर चुकी है लेकिन अब अगर बात करें इस साल की वन अब दे बिगेश्ट फिल्म आदी पूरुस के बारे में जिस फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे पेन इंडिया सुपरिश्टार प्रभास और उनके साथ नजर आएगी कृती सेनन सेफ आली खान तो दोस्तो 16 जून को सिनमा घरों में दस्तक दे रही फिल्म आदी पूरुस जिसका टीजर तो एवरेस था लेकिन ट्रेलर की सभी ने तारीफे की और फिल्म के लिए जो एकसाइटमेंट है वो ट्रेलर ने काफी ज़्यादा बढ़ा दी थी तो दोस्तों यहाँ पर ट्रेलर के अंदर आपको आदी पूरुस फिल्म का एक सूंग सुनने को मिला था जिसका नाम था जैसरी राम तो वो सूंग की सिर्फ एक जलक हमें ट्रेलर में देखने को मिली थी लेकिन जितने भी प्रभास और आदी पूरुस फिल्म के फेन से वो बे सबरे से इंतजार कर रहे थे कि एकिर आदी पूरुस का पहला गाना यानि कि जैसरी राम आखिर कब रिलिच होगा तो दोस्तों आपको बता दे कि आदी पूरुस फिल्म के मेकर्स की ओर से ओफिसल कंफोर्मेशन आ चुकी है कि आदी पूरुस फिल्म का जो पहला गाना है जैसरी राम जैसरी राम इस गाने को रिलिच किया जाना है 20 मई को जिया दोस्तो 20 मई यानि कि आज से सिर्फ दो दिनों बाद आपको आदी पूरुस फिल्म का पहला गाना यूटूब पर देखने को मिल जाएगा जिसका नाम है जैसरी राम लेकिन दोस्तो अब अगर बात करें इस साल की वन अब दे बिगेश्ट एक्सन फिल्म गदर टू के बारे में जिस फिल्म को डायरेक्ट किया है अनिल सर्मा ने और इस फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे बोल्यूट के एक्सन लेजेंट सनी देवल और उनके साथ नजर इंतजार कर रहे हैं कि गदर टू का टीजर आखिर कब रिलिज किया जाएगा दोस्तो जितने भी गदर टू और सनी देवल के फेन से उन सब के लिए एक बड़ी खबर ये आ चुकी है कि गदर टू के पहले आप सब को गदर वन फिर से बड़ी स्क्रीन पर देखने को मिले जिया दोस्तो आपको बता देगी यहाँ पर गदर वन यानि कि जो फिल्म आज से 22 साल पहले रिलिज हुई थी वो फिल्म फिर से 9 जून को सिनमा घरों में रिलिज होगी और साथ ही साथ दोस्तो ये खबर भी आ रही है कि जब गदर वन 9 जून को सिनमा घरों में रिलिज ह तो गदर वन के साथ में ही गदर टू का टीजर भी रिलिच किया जा सकता है जिया दोस्तों यहाँ पर गदर टू का टीजर 9 जून या फिर 15 जून को हम सब को देखने को मिलेगा तो दोस्तों जितने भी फेन से गदर टू और सनी देवल के तयार हो जाईए अगले महीने आपको गदर टू फिल्म का धमाकेदार टीजर यूटूब पर और सिनिमा घरों में गदर वन के साथ देखने को मिलेगा